मज़िए नमस्ते दोस्त आपके पास में लेकर आए हूं आउट्बूट्ट टरंस्फर्मर्मर जो के अंदर होता है इस तो आउट्पूट्ट टरंस्फर्मर्मर की वाइंडिंग कैसे घड़े आज आपके पस लेकर सिक्स्टी वाटक आफ्ठ था से अर्ट कैसे पर यह तर्फरह थे नितने क्र में को वांते, दो पैले को लेना है को व섯 ही इसलिछ.. वक्राbelाट रखे वांते में अटने के लिए न खाल उभांब छुड़ाग ईक्ना सेहने था में टाल ह है ंग तेंग तो कोडो ठैसर कॉसरा मिद ट्लकुटिक करें स्थून हिख आप करोगले नम आकतर नमिंदें कि युदक तेंग रेह सुर्दू को इब काफ करेंस युदum यिविपना निहीं तेंग में साइजरेँ इस साइज है 1.5 इच इस साइज से इस साइज होगा 1.5 इच इस साइज में आपको कितना टांस लेना है पाइमेडी साइज में आपको 48 टांस एक बार इसको लेटने से एक टांस होगा इस तरीके से आपको 48 टांस लेना है पाइमेडी वांटिंग में जो टैंडिस्टर के साइज में होगा दूसरे इसका गेज कितना होगा अट्रा नंबर का ताल यूज करें आपको कॉपर जो कॉइल वांडिंग का तार होता है वह ले दूसरे कोई ताल नहीं ले शिर्फ कॉपर का लें अट्रा गेज का वाईल लें सेकेंड्रिससाइड पहले अपको दूसरे दो कोईल बनाना है इसको देख लिजए अथा गेज गेज का दो कैम यूगा जो अंदर की तरब जिवो होगा दोसरेड्र में पॉटेट टान्स तो क्या करना है आपको दो तारा नंबर के दो तार्रा एक साथ लपित लेना है इस के पर बॉबिंग को पड़ अब को टाइट करके लगे नहीं तो इसका पॉब्लिम होगा अच्छी तरीके से आउट पुट नहीं होगा फिर आपका इसको लपिट ने के तरिके टाइट होना की चाहिया इसको लपिटने के तड़ी को फिर में लपिट ने विडिक होना की से जाए है इस तरीके से प्यप्ड मिले गापको नहीं Altly ISOьте ऑगल टीजिए इस तरीक शाहर लेगा, इस paper को primary और secondary के 20 लगाना है, कोई short circuit ना होना इसलिए, secondary टांस लेना है, secondary आपको लेना है 4 ohms, 8 ohms, इसलिए अपनों farms को 67 ton, 67 ton, फिर उसके बाद 67 ton ले लिए आपको secondary में, प्लास और 67 टांस लेना है कि आपको फोरोम्स जी कॉमन फोरोम्स एटोंस साहिए इसलिए एगल देख लिए पतों यह जो टांसे इधा तरीके इस साइट से इस एट साइट यह फोरोम से इसका साइट 67 टांस है उसके बात फोरोम्स से एटोम्स लेने तक फिर आपको 67 टांस लेना है तो यह होगा सेगेंडरी सेगेंडरी में आपको वायर गेज होगा 20 20 नंबर का जो तार होता है 20 19 भी लगा सकते है तो टैंस फोर्मान चाहिका नहीं होता है उसलिए 20 लगान सही है 68 में इसलिए 20 नंबर के तार ही उसके है तो अपको हो गया तो फिर आपको कह करना है कमोंड 17 वोल्ट एंड एवं 100 वोल्ट की जो वायर निंग होता है उसका ताल लेना है फिर आप इस तरीके से पेपार लपन लेना बामिंग अबर पिर आपको कमोंड 17 वोल्ट एंड 100 वोल्ट के लिए पहले 17 वोल्ट के लिए त्री डॉबल वन 311 वोल्ट लेना है फिर उसके बाद उसके प्लास वन थर्टी टरंस लेना है यह आपको 26 वोल्ट के ताल लेना है यह होगा आपका 60 वाट का ट्रंस्फोर्मर आप बहुत कोमेंट्स में देख लिए तो 60 वाट का ट्रंस्फोर्मर कैसे बना है उन्हें में आपको समझा दिया तो पहले आप एक कोड लेजिए 15 नंबर की कोड बाविन लेजिए 1.5 इंच बाविन उसके हिसाब से आपको कोड कोड का बाविन प्लस कोड जितना होगा उतना आपका कोड लेना है 1.5 इंच का जो कोड होगा वह बहुत होगा इतना होगा यह 1.5 इंच का कोड लेना से होगा यह 15 नंबर का कोड है देख लेजिए मेरे पास पूरा नहीं थी है तो आहें आपको समझ में आ गया है इसके बाद में 100 वाट का आउटपुट ट्रास्परमर की बाइंडिंग का डाइग्रम लेकर आउँगी फिर आपको आपको समझ का ट्रास्परमर बाइंडिंग करके भी देखा दूंगी ठीक है आज के लिए इतना ही लाइक चैनल को अच्छा लगा तो लाइक शियार एवंग सब्सक्राइब करना मत बुलना कोई जनकरी होने के लिए कॉमेंट्स करना